हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? I think hope you all are well and good. So guys, आज की जॉब हमारी रहने वाली है Flipkart warehouse की, because Flipkart warehouse की ओर से बम्पर वैकेंसी निकली है और यहाँ पर इन्होंने दो पोस्ट निकाली है। पहली पोस्ट है आपकी ऑपरेशंस एग्जीक्यूटिव और दूसरी पोस्ट है आपकी ऑपरेशंस टीएल यानी team leader, राइट। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि इस वैकेंसी में अप्लाई करने से पहले हमको समझना है कि कंपनी ने क्या-क्या रूल्स निकाले, राइट, और किस तरह से हमें अप्लाई करना है। Because क्या होता है कि जब हम बिना सोचे समझे अप्लाई कर देंगे तो हमारा रेज्यूमे पर रिवर्ट ही नहीं आएगा। और काफ़ी लोगों की क्वेरीज आती है कि सर मैंने अप्लाई तो कर दिया बट मेरे पास रिवर्ट नहीं आया, रिप्लाई नहीं आया। भाई रिप्लाई इसलिए नहीं आता है कि हम लोग जॉब की डिटेल समझते नहीं हैं और हमारे रेज्यूमे में मेंशन कुछ और होता है और कंपनी डिमांड कुछ और कर रही होती है, ठीक है। तो हमको समझना है कि भाई कंपनी की डिमांड क्या है। देखो सबसे पहले तो आपको वेयर हाउस की नॉलेज होना मैंडेटरी है कि वेयर हाउस की एक्टिविटीज़ क्या होती हैं, like packaging, unpackaging, like loading, unloading, ठीक है। इन्वेंट्री क्या होता है, इन्वेंट्री को मैनेज कैसे करना होता है, कितने टाइप की इन्वेंट्री होती है, ये सारी चीज़ हमें मैंडेटरी है, ठीक है। डिस्पैच मटीरियल कैसे होता है, लाइक हमने पैकेज कर दिया तो उसको डिस्पैच कैसे करना होता है। ये नहीं है कि आपको प्रॉपर नॉलेज हो, बट बेसिक पॉइंट्स आपको आने चाहिए इन चीज़ों के बारे में, ठीक है, क्योंकि मैनेजर या फिर आपका एचआर राउंड होगा तो वहाँ आपसे यही पूछा जाएगा। इसके बाद आपको लोडिंग अनलोडिंग, अगर आपने कोई मटेरियल को ट्रांसपोर्ट कराना है तो किस गाड़ी में कितना मटेरियल जाएगा, लोडिंग आपको कितने पैकर चाहिए, वेंडर क्या होता है, ये सारी नॉलेज हमारे पास होनी चाहिए, ठीक है। अगर आपके पास में ये सारी नॉलेज नहीं है तो आप गूगल से या अपने कलीग से किसी से पूछ करके नॉलेज गेन कर सकते हैं, but you should have such type of knowledge, okay. उसके बाद एक्सपीरियंस आपको यहाँ पर दो साल का मिनिमम एक्सपीरियंस मैंडेटरी है in logistic operation, okay. Qualifications की बात करें तो ग्रेजुएशन मैंडेटरी है और उसके अलावा ग्राफिकली नॉलेज आपको होना चाहिए। लाइक अगर आप मथुरा या आगरा रीजन में काम कर रहे हैं तो आपके आसपास के लोकेशंस की आपको नॉलेज मैंडेटरी है। अब बात करते हैं सैलरी की। सैलरी आपको यहाँ पर बाईस हज़ार मिनिमम और पच्चीस हज़ार मैक्सिमम, यानी ट्वेंटी टू से लेकर के 25 तक की सैलरी दी जाएगी। इसके अलावा इंसेंटिव्स, एक्स्ट्रा बेनिफिट्स और आपके जो ईयरली बोनस हैं वो आपके एक्स्ट्रा रहेंगे, ठीक है। Job Location रहेगी गाइज आपकी यहाँ पर Indore Hub MP यानी मध्य प्रदेश में। तो ये लोग एमपी के लिए हायर कर रहे हैं। फिलहाल अगर आप एमपी सेटल नहीं हो सकते तो आप एचआर से कंसल्ट कर सकते हैं कि सर मेरा लोकेशन ये है तो यहाँ नियर बाय मुझे कोई हब मिल जाएगा क्या। अगर वो नहीं दे पाए तो दो चार छः महीने बाद वो आपको शिफ्ट करा देंगे। बट इस अपॉर्चुनिटी को मिस मत करना, because Amazon, Flipkart, Myntra इनकी ओर से वैकेंसीज कम आती हैं और जिसने भी इनको ज्वाइन कर लिया वो ईजिली उनको लीव नहीं करता है। अब बात करते हैं कि आपने अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई करने के लिए एचआर का मेल आईडी और कॉन्टैक्ट नंबर दोनों ही प्रोवाइड करा दे रहा हूँ, तो उन दोनों पर आप अपना पीडीएफ फॉर्मेट रेज्यूमे जो मैंने स्किल्स बताई है मेंशन करके भेज दीजिएगा। एक चीज़ याद रखना, जब भी आप अपना रेज्यूमे सेंड करो अपनी प्रोफाइल में मेंशन कर देना what kind of knowledge you have about inventory, warehouses, loading, unloading, packaging, vendor. So guys video करूंगा ये वाइंड अप, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में ऐसे किसी ताज़ा जॉब अपडेट के साथ। तब तक के लिए all the best and thank you so much.